महराश में ठाकरे सरकार ने CBI को बिना अनुमती कोई भी कारवाई करने पर पाबंदी लगाई थी मगर नाकपु शहर के कपल नगर थाना शेत्र में एक ऐसा मामला सामने आया है कि इसमें दो आरुपियों ने खुद को CBI अधिकारी बता कर पांच लाग की रिश्वत मांगी है उजवल देवतली और चेतन मौधिकर नामक नकली CBI अधिकारी अब जिल की सलाखों के पीछे है शहर के माया शनभर का ये नारी रोड पर अपने मा भाई और बहन के साथ रहते हैं उनका भाई सरकारी अधिकारी है जिसे वोय हमेशा बाहर रहते हैं बुद्वार को आरुपी उजवल शनभर करके घर गया और उनके खिलाफ मानकपूर थाना में शिकायत आई है इसी की पूस्ताच करने आया हूँ ऐसा कहा परिवार ने उजवल से उसके बारे में पूछा तो उसने खुद को सीबियाई अधिकारी बताया एक मामले में अश्वीन शनभर कर फसे हैं उन्हें इस मामले से निकालना होगा तो पांच लाक रुपे लगेंगे ऐसा उजवल ने कहा इतना ही नहीं उजवल ने परिवार को FIR की कौपी भी दी परिवार को उजवल पर संदे आया और सभी ने उजवल से सवाल पूछने शुरू कर दिये सवाल को देख उसने मौदेकर को फोन किया और शन्भरकर सवाल पूछ रहे हैं यह कहकर फोन माया शन्भरकर के भांजे अवीश काले को फोन दिया फोन लेते ही अवीश ने कहा कि यह आवास में पहचानता हूं यह सुनते ही सामने वाले ने फोन काट दिया शनभरकर परीवार ने उजवल को एक कमरे में बंद कर दिया और पुलिस को फोन कर जान करे दी इतने ही देर में मौदेकर वहाँ पहुचा और शनभरकर परिवार को शांत रहने को कहा जैसे ही वो घर से जाने लगा वहां कपिल नगर थाना की तीम पहुंची और दोनों आरुपियों को गिरफतार कर मामला दर्ज किया है जैसे ही वोलग सांगित ली तेख सीबियों अपिसर असुन मानका पुर पॉलडेशन मदे एक चीडन चा गडली लाई त्या गुन्या तपास सिबया एकड़े ले वर्ग जाली आसुन अताम ते त्या थे ते त्या गुन्या मदे फीर्यादी चे भाव आश्विन शंबर कर य जो वेक्ति आले तेचे बदल थोड़ा सा संशे वाट ले मुले तेनी इतरु उच्छारपूस के लिए आइकाड मागिदले तेनी आइकाड मागिदले तेनी आइकाड चाय विज आधार काड़ दाकोले तो फिर्यादी जे मना अलुन शंका उत्पन जाली त्यास बरुबर फ बडाद में दोसरे विटे ला ठेर दुसरे विक्ति ला ठोन पर ठाचब जाला त्या इतरु पिर्यादी एट्या लाक्ष एले कि समोर जाता हैं तेनी तेनी तो पर बोलने के लाट जोग तेजाज समोर जो घार शंकाला थाली आधार कार घ्टे भरवाच्वास पालो पूली स्टेशन ला फोन करूं पूली स्टेशन चादिकारी खात्री केले असता है दोनी व्यक्तिव सीबे अधिकारी असले बनाव करूं त्या फिर्यादिवाई तेंचा कुट्टों बाजी फसनों करता से लक्षेताले त्या बाबत आधिक विचार पूस केले असता सीबे अधिकारी बनाव करूं पूस्टे नंदनों ये ठीकान चाहें आज जो शन्वर का परिवार ने किया ये शहर के सभी लोग करने लगे तो उजवल देवतली और चेतन मौदेकर जैसे नकली लोग निर्मान नहीं होंगे इस पूरे मामले में चेतन मौदेकर मुख ये आरोपी है आपने अक्षे कुमार की स्पेशल 26 फिल्म देखी होगी उसमें एक नकली सीबियाई टीम बनाई जाती है और इसकी जाहिराद भी होती है इसी तरह चेतन ने सोशल मीडिया के जरिये ये जाल बिचाया और ये असफल काम किया मगर इसके जाल में कौन फसा ये तो आने वाला समय ही बताएगा कैमरा परसन अखिलिश भारत वाज के साथ अपिशेक पांसी बीसीन नियूस नाकपुर